Hello friends, welcome back to my new blog. Friends, ये हमारा ब्लॉग होने वाला है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, खास करके गर्ल्स के लिए, लेडीज़ के लिए, कि उनको घर बैठे पार्लर नहीं जाना पड़ेगा, आराम से अपना Makeup बहुत ही ईजिली और बहुत ही बिल्कुल पार्लर के तरीके आप अपना Makeup घर पे कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक देखना और जो भी समझ ना आए आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। जो आप कमेंट्स में पूछोगे मैं पार्लर में जाके वहाँ फिर एक बिल्कुल क्लियर करके फिर आपको बताऊंगी, ऐसे नहीं है। अभी मुझे ज़्यादा कुछ आता नहीं है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बताई, जो जो चीज़ें मैं सीखूंगी वही चीज़ें आपको बताऊंगी। तो मतलब अभी तो मैंने Makeup सीखा नहीं है, लेकिन Makeup किसने किया है, पार्लर वाली मैम ने। तो पार्लर वाली मैम ने सीधे डायरेक्ट Makeup किया है और मैं आपको वही चीज़ दिखाने वाली हूँ, क्योंकि कोई भी पार्लर वाली अपना Makeup का वीडियो पूरा डिटेल में नहीं डालती है, लेकिन मैंने बनाया है और मैं अपने चैनल पे डाल रही हूँ। आप लोगों को जैसे कि मैंने बताया था, जो जो Makeup जो जो पार्लर में होगा मैं आपको दिखाऊंगी सिखाऊंगी, तो मेरे साथ साथ में आप लोग भी सीखते चलिए। तो वो मतलब साइड Makeup है, ज़्यादा वैसा bridal makeup नहीं है, बस ऐसे ही वो लोग कहीं उनको इंगेजमेंट में जाना था, दो आंटियाँ आई थी, वो लोग अपना Makeup करवा रही थी, दीदी मैम कर रही थी, तो मैंने वीडियो बना लिया। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए और इन्जॉय कीजिए। जो भी समझ ना आए मुझसे पूछ लेना। ये वीडियो मैं वहाँ से आने के बाद फिर बना रही हूँ और जो वीडियो मैंने वहाँ बनाया है उसको अब मैं ऐड कर रही हूँ, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना।
तो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर दीदी ने टोनर लगा के फेस को पूरा क्लीन कर लिया था। उसका वीडियो मैं नहीं बना पाई हूँ, लेकिन आगे आने वाली वीडियोस में आपको सारा देखने को मिलेगा। अब क्लीन करने के बाद फेस को टोनर का मतलब टोनर का कौन सी कंपनी का है क्या है, ये सारा कुछ आपको मेरे चैनल पे आगे आने वाली वीडियोस में सब देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले फेस को साफ़ करने के बाद दीदी ने यहाँ पर आई बेस लगाया हुआ है, मतलब मॉइस्चराइज़र लगा दिया है पूरे फेस में। और फिर इसके बाद यहाँ पर आई बेस लगाने के बाद लूज़ पाउडर से उसको सेट कर दी हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आईब्रोज़ फिल कर रही हैं इस तरह से। तो देखो आईब्रोज़ कैसे फिल करते हैं, जो हमें यहाँ पर जो हमारा जैसे यहाँ पर जो पॉइंट होता है, ठीक है, तो पॉइंट के पास से सबसे पहले आईब्रोज फिल की हैं। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से साइड में बिल्कुल जो आगे की साइड है ना उसे नेचुरल ही रखना है, ज़्यादा ऐसे समझ ना आए कि यहाँ पर आईब्रो अलग से फिल की गई हैं, क्योंकि इनको ज़्यादा लाइट नहीं चाहिए था, मतलब ज़्यादा वैसा बहुत ज़्यादा वैसा वाला Makeup नहीं चाहिए था, बस लाइट ही चाहिए था, नेचुरल ही Makeup चाहिए था। अब इसके बाद यहाँ पर दीदी आई Makeup कर रही हैं, तो आई Makeup में यहाँ पर आई शेडो यूज़ कर रही हैं। तो कौन सी कंपनी का है ये सारा कुछ मैं आपको कभी दीदी मुझे सारा प्रोडक्ट बताएंगी तो वो वाला सारा प्रोडक्ट फिर मैं आपको साथ में शेयर करूँगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर दीदी ले रही हैं, देखो मॉइस्चराइज़र और फाउंडेशन पूरे फेस पे शायद फिल कर रही हैं और इस तरह से इसको सेट कर रही हैं और फिर इसको ब्लेंडिंग से सेट कर दी हैं। इसके बाद लूज़ पाउडर से उसको सेट करके यहाँ पर ले रही हैं कंसीलर है या फिर आई बेस, मतलब ब्रश से सेट कर रही हैं। पता नहीं ये क्या है यार, मुझे नहीं पता है। फेस में प्राइमर लगा रही होंगी, है ना। तो मतलब मैं वीडियो बना रही थी क्योंकि कस्टमर के सामने दीदी कभी प्रोडक्ट बताती नहीं है, उसके बाद तुरंत मैं वीडियो बना रही हूँ। तो मैं ना जब मेरे को सारा कुछ बताएंगी ना तब मैं आपको सारा कुछ बताऊंगी कि क्या है, मतलब कौन सा Makeup किसके बाद कौन सा Makeup लगाना है और कौन सी चीज़ लगानी है और किस कंपनी की अच्छी होती है और कौन सी कंपनी की अच्छी नहीं होती है। तो अभी तो दीदी मेरे को कुछ भी बताई नहीं, इसलिए मैंने ज़्यादा पूछा भी नहीं। पूछती तो फिर मतलब कुछ भी वो कस्टमर के सामने ज़्यादा नहीं बताती हैं क्योंकि मतलब वो तैयार होने आई हैं, सीखने तो आई नहीं है, इसलिए बस उनको तैयार करना होता है। इसलिए जो सीखने वाली लड़कियां होती हैं ना उनको भी नहीं बताती, उनको उनके ऊपर करके या फिर जो सीख साथ में सीखती हैं उनके साथ साथ में उनको करो वो बताती हैं। इसके बाद यहाँ पर ब्रश से सेट कर रही हैं, वो थोड़ा सा आई शेडो शायद रेड वाला ले रही हैं जो कि ग्लो आ जाए यहाँ पर। इसके बाद ये हाइलाइटर ले रही हैं, हाइलाइटर से बस पूरे फेस में हाईलाइट कर देंगे, मतलब जहाँ जहाँ पे करना होता है। तो इस तरह से गालों पे शायद करना होता है, मैं तो देख रही हूँ जैसे आप लोग देख रहे हो, इस तरह से ये हाईलाइट कर दी है। सेम तरीके से दूसरे साइड भी कर रही थी और यहाँ पर नाक नोज़ में भी की थी शायद। तो इस तरह से देख सकते हो आप भी वीडियो देखो, मैं भी देख रही हूँ। और फिर सीखने के बाद मुझे पता चला कि ये वीडियो देखूँगी तो मुझे मज़ा आएगा। देखो ये मैं हूँ और मैं यहाँ मतलब वहाँ पे ना ब्लैक कुर्ती ही पहन के जानी है, ब्लैक ड्रेस ही है। तो मैंने बीच बीच में आपने आपको भी दिखाती गई हूँ आपको। इस वीडियो में तो कम ही आई हूँ, लेकिन अगली वीडियो बनाऊँगी तो उसमें भी आपको बीच बीच में दिखाऊँगी ताकि आप लोग मुझे भी देखते रहो, ये ना सोचो कि मैं कहीं और चली <laughs> गई हूँ। मतलब कि आप मत बस ये मतलब मेरा वीडियो है तो मैं भी तो होनी चाहिए ना यार। तो मैं बस कैमरा लिए ऐसे बस पकड़े खड़ी थी, बस वीडियो बना रही थी। यहाँ पर लिपस्टिक लगा रही हैं दीदी, तो देख सकते हो इस तरह से लिपस्टिक लगानी होती है। सबसे पहले पॉइंट बना देना है, उसके बाद बस पूरे लिपस्टिक को फिल कर लेना है और बस यहाँ पर इस तरह से ब्रश से फिल करती हैं। अब इसके बाद यहाँ पर काजल लगा रही हैं, बट आंटी के सच में ऐसे काजल लगा रही थी, मेरे आंसू आ रहे थे देखने में, लेकिन उनको एक भी आंसू नहीं आए। मतलब मैं जब भी कभी काजल वगैरह लगवाती हूँ या लगाती हूँ खुद से, बहुत आंसू निकलते हैं। तो ऐसा किसके किसके साथ होता है कमेंट्स में ज़रूर बताना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दीदी क्या कर रही हैं, वो मस्कारा लगा रही हैं। तो मस्कारा कैसे लगाना होता है, मतलब आंखें बंद करवा के लगवाना हो, लगाना होता है। जैसे कि आंखें अगर खुला रहेंगी तो ऐसे बंद में ना दोनों ऊपर नीचे दोनों आए उसमें लग जाती है पलकों में। अब इसके बाद यहाँ पर आईलाइनर लगा रही हैं, तो आईलाइनर सबसे पहले बीच में से लिया जाता है, मतलब बीच से लगाना शुरू किया जाता है। इसके बाद इधर साइड में और फिर आगे जाते हैं। आगे से बिल्कुल नहीं लगाएंगे क्योंकि अगर आगे से लगाओगे तो आईलाइनर जो होता है ज़्यादा होता है, फिर आगे ही बहुत ज़्यादा लग जाएगा तो वो फिर अच्छा नहीं लगता है, ऐसा मुझे बताइए, क्योंकि मुझे आईलाइनर लगाना बता चुकी हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आईलाइनर बिल्कुल आगे से फिर उसके बाद ले जाना है हल्का सा, बहुत ज़्यादा मतलब इनको लाइट तो वैसे ही चाहिए था, ज़्यादा वैसा डार्क नहीं चाहिए था, तो बस इस तरह से लगा रही हैं। तो पता है यहाँ पार्लर में मतलब उतनी लाइट नहीं रहती है ना, तो थोड़ा सा ना वीडियोस क्वालिटी कम अच्छी आती है। अगर अगर मतलब जैसे रिंग लाइट वगैरह हो ना तो बहुत अच्छी क्वालिटी है। सामने से Makeup देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, उतना Makeup वीडियो पे नहीं आ पा रहा है जितना अच्छा लग रहा था, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। लेकिन मैंने आपको प्रोडक्ट सारे मतलब दिखाए कि कैसे कैसे दीदी करी हैं। और देखो यहाँ <laughs> पर फ़ैन चल रहा था, कूलर चल रहा था, लेकिन वो लड़की उसको सुखाने के लिए और पता नहीं क्या क्या यूज़ कर रही थी। अब यहाँ पर दूसरी वाली आंटी थी, उनका दीदी मतलब पहले Makeup कर चुकी थी, तब तक लड़कियाँ जो बाकी सीख रही हैं उन्होंने क्रम्पिंग कर दिया है बालों में। अब दीदी हेयर स्टाइल बना रही हैं। तो मतलब इनका Makeup जो है ना, इनका भी मैंने वीडियो बनाया है, तो उसको मैं अलग वीडियो में शेयर करूँगी। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो यार, आपको बहुत अच्छे अच्छे से वीडियोस आने वाले हैं मेरे चैनल पे, और कुछ ना कुछ आप सीखने को मतलब मिलता ही रहेगा मेरे वीडियोज़ से। अब इसके बाद यहाँ पर देखो क्रम्पिंग करने के बाद यहाँ पर दीदी ने पीछे की साइड पफ बनाया। और देखो क्रम्पिंग करने से क्या होता है, जैसे बाल हल्के होते हैं ना तो बालों में बाउंस आ जाता है, तो बाल थोड़ा सा अच्छे दिखने लगते हैं, फिर आपकी हेयर स्टाइल भी अच्छी बनती है और सारा कुछ अच्छा लगता है। तो इस तरह से फिर इधर दूसरी मतलब इन, इन्होंने शायद पैसा कम दिया था तो इनकी हेयर स्टाइल साइड वाली लड़की बना रही है, मतलब जो सीख रही है वो काफ़ी दिन से सीख चुकी है, अच्छा बना लेती है, अच्छा कर लेती है सारा Makeup वगैरह सारा कुछ। तो वो उनके हेयर स्टाइल बना रही थी और इनकी दीदी बना रही थी। तो इस तरह से सारा Makeup इन लोगों को पता है, दो लोग थे साथ, दीदी ने एक घंटे में तैयार करके दे दिया था क्योंकि उनको जल्दी भी थी और लेट से आई थी। अब देखो यहाँ पर इस तरह से चोटी बनाई थी और इसको बाउंस देना होता है। कोई भी चोटी बनाओ, चोटी बनाने के बाद उसमें बाउंस दे दो तो चोटी फिर अच्छी लगने लगती है हेयर स्टाइल। अब इसके बाद यहाँ पर ये इस तरह से पिन से इसको सिक्योर कर दी हैं बालों को, तो ये बन गई हमारी पूरी हेयर स्टाइल। और आगे से फिर यहाँ पर थोड़ा सा दीदी डिज़ाइन भी कर रही हैं। तो इस तरह से बालों को अच्छे से बाउंस दे के बालों में, जिससे कि थोड़ा सा बाल उठे रहे हैं। और बस यहाँ पर जब स्प्रे कर देंगे तो फिर यहाँ पर मतलब बाल वैसे के वैसे बने रहेंगे, क्योंकि उनको शाम तक को Makeup चलाना था तो इसलिए थोड़ा सा सही से कर रही थी। तो बस इस तरह से ये यहाँ पर थोड़ा सा कर्ल करेंगी आगे की साइड बाल शायद, और इस तरह से ये बना दी हेयर स्टाइल। इसके बाद पीछे की साइड ये लगा रही हैं थोड़ा सा।
जो स्टोन वगैरह होते हैं। तो इस तरह से ये स्टोन वहाँ लगा रही हैं। जब तक सही कर रही हैं तब तक मैंने सोचा चलो अपने आप को इधर मतलब इधर हेयर स्टाइल दूसरी दिखा देते हैं। तो ये बन गया और ये इधर ये गुलाब बना रही है, बहुत अच्छा गुलाब बना था जब बनने के बाद पूरा कंप्लीट हुआ था। तो इस तरह से ये इधर हेयर स्टाइल ये बना रही है और इधर दीदी तैयार कर रही हैं, मतलब सभी लोग लगे हुए हैं। और मैं क्या कर रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ। तो मैं दीदी कह रही थी तुम वीडियो बना रही हो देखो, मैंने कहा मैं वीडियो में देख लूँगी सारा कुछ। <laughs> फिर इसके बाद यहाँ पर दीदी क्या कर रही थी, इनके रोल बना रही थी इस तरह से रोल। ये मुझे भी लेना है यार, आप लोग कोई गिफ्ट कर दो जो देख रहे हो। <laughs> वैसे मैं ले लूँगी, तो अभी नहीं बट ले लूँगी, सीखने के बाद सारा सामान ले लूँगी। मैंने Makeup का सारा सामान ले लिया है, आप लोगों को दिखाना भी है उसको यार। तो जल्दी जल्दी वीडियो देखो, मैं सारा कुछ आपको दिखाऊँ फिर। तो ये यहाँ पर बालों को कर्ल कर कर दी हैं और दूसरे साइड भी कर मतलब की हैं। देखो देखो इनको, देखो इनको इतनी जल्दी थी इसको बिगाड़ने की कि उसको पकड़ के फैला दी। अभी उसमें स्प्रे करना, मैंने इनको मना किया कि नहीं नहीं उसको मत पकड़ो, तब छोड़ी, नहीं तो उसको पूरा पकड़ के खींच लेती। मतलब वैसे ऐसे हो, वो इतनी मेहनत से बना रही है और इनको कुछ समझ ही नहीं आ रहा। <laughs> कोई बात नहीं, चलो अब इधर के भी हेयर वो कर दें कर्ल, फिर इसके बाद इसमें स्प्रे करेंगी। तो स्प्रे करने का तरीका भी देख लेना। और इधर देखो ये गुलाब बनाए खड़ी है, दूसरे से पिन मंगाई है, वो पिन लेके आएगी तब इसको सिक्योर करेगी, तब आप देखना बहुत अच्छा लगेगा। तो इन लोगों को जल्दी थी ना, इसलिए फिर बाद में वीडियो अच्छे से क्लियर बना नहीं पाए हैं। ये लोग भाग गई थी, थोड़ी सी एक मिनट भी नहीं दी थी बाद में वीडियो बनाने को मेरे को। कोई बात नहीं यार, सब कोई का मतलब कौन कोई मेरी फ्रेंड थोड़ी थी जो मेरे लिए टाइम देंगी, है ना। चलो अब यहाँ पर ये स्प्रे कर दी। तो स्प्रे जब भी हेयर स्प्रे करना है ना, तो फेस का Makeup बचा के, मतलब फेस को पूरा बचा के हेयर स्प्रे करना है इस तरह से। फेस में स्प्रे बिल्कुल ना जाना चाहिए। इस तरह से दीदी पूरा Makeup वो स्प्रे कर दी है। तो इनका Makeup कैसा लगा आप लोग कमेंट्स करके बताना, और वीडियो कैसा लगा है वो भी कमेंट्स करके बताना। आप लोग को और क्या चाहिए पार्लर के बारे में और क्या सीखना है वो भी मुझे कमेंट्स करते रहना। और जो भी चीज़ें आपको ना पता, मतलब जो आती हों जो मैं ना बता पा रही हूँ, तो वो भी कमेंट्स कर देना। मैं दीदी से सारा कुछ पूछने के बाद आप लोगों को वो क्लियर करके बताऊँगी, ठीक है। तो देखो इनका Makeup बहुत अच्छा हुआ था, देख सकते हो। यहाँ पर अभी दीदी ने काजल इनको नहीं लगाया था और लाइनर नहीं लगाई, नहीं लाइनर लगा दी थी, काजल नहीं लगाई थी, तो काजल भी लगा रही हैं। इनका भी पूरा Makeup मैं बताऊँगी क्योंकि इनका Makeup थोड़ा अलग तरीके से दीदी की है, तो उसका भी वीडियो आएगा, मैंने बनाया है बट अभी एडिट नहीं किया है, उसको भी आप लोगों के साथ मैं बहुत जल्द शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बार बार कह रही हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देखो ये आंटी पैसा ढूंढ रही हैं, अब अपना अपना फेस बिल्कुल अच्छा बनवाने के बाद तो पैसा देना ही पड़ता है, अब दीदी को पैसे देंगी।
तो इस तरह से ये यहाँ पर स्प्रे ये कर रही है, इसने हेयर स्टाइल इनकी बनाई है। तो देखो इनको कह रही थी देखो इधर थोड़ा सा दिखा दो मेरे वीडियो पे, लेकिन नहीं, इनको इतनी जल्दी थी, पैसे नहीं ढूंढ रही थी यार, सिंदूर ढूंढ रही थी। ये हो गया पूरा Makeup कंप्लीट। आपको कैसा लगा?
तो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे कि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी और आप भी घर बैठे इसी तरह से पूरा पार्लर का कोर्स देख सकते हो, प्लस सीख भी सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।